Hello everyone, welcome to Defence Plexus. My name is Naina and आज जो हमने स्टार्ट किया है वो लिया है हमने agriculture. ठीक है, देखो agriculture जो है तुम्हारा agriculture सब्जेक्ट, इससे तुम्हारे आ, सारे एग्जाम्स में जनरली क्वेश्चंस बन ही जाते हैं। ठीक है, तो मैंने सोचा कि मैं आज से agriculture के कुछ क्वेश्चंस तुम्हारे साथ डिस्कस करूँ। जैसा कि तुम्हें दिख रहा है यहाँ पे इंपॉर्टेंट रिवोल्यूशंस इन agriculture, यहाँ पे कुछ रिवोल्यूशंस हैं इम्पॉर्टेंट, I hope आप सबको पता ही होगा। यहाँ से क्वेश्चंस बन जाते हैं तुम्हारे और तुम्हें एक दो नंबर के क्वेश्चंस मिल ही जाएंगे किसी भी एग्जाम में। ठीक है, यहाँ पे मैंने ये पार्ट वन, यहाँ पे ये इसका पार्ट वन है, ठीक है, इसका ये पार्ट वन है। उसकी इस वीडियो के बाद में नेक्स्ट वीडियो में हम इसका पार्ट टू देखेंगे। ठीक है, स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर सब्सक्राइब कर दिया है तो आगे फर्दर वीडियो को शेयर कीजिए। ठीक है, लाइक करना मत भूलिएगा। और अगर कुछ प्रॉब्लम हो या फिर कुछ सब्जेक्ट से रिलेटेड या क्वेश्चंस कुछ पूछना हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। सबसे पहले इंट्रो देखेंगे, यहाँ पे agriculture के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। देखो agriculture सबको पता है। agriculture जो है ये आपके लैटिन वर्ड से मिलके बना है। दो लैटिन वर्ड हैं आपके, उनसे मिलके आपका agriculture जो है ये बना है। देखो क्या लिखा है यहाँ पे, एग्रिक या फिर एगर, एंड सेकेंड है हमारा कल्चूरा। ओके, क्या मतलब होता है इनका लैटिन में? इनका मतलब होता है सॉइल। एग्रिक या फिर एगर का मतलब होता है सॉइल और कल्चूरा का मतलब होता है आपका कल्टीवेशन। ठीक है, यानी सॉइल प्लस कल्टीवेशन, यानी हम agriculture में सॉइल का कल्टीवेशन करते हैं। गेट it? Soil का हम कल्टीवेशन करते हैं agriculture में। तो यहाँ तक समझ में आया कि आपका agriculture जो है आपका ये एक लैटिन वर्ड, दो लैटिन वर्ड से मिलकर बना है, एग्रिक प्लस कल्चर। नेक्स्ट देखते हैं हमारा, मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन भी किया है, टू प्रोड्यूस the crop. सबको पता है कि भैया क्रॉप जो है वो सॉइल में ही प्रोड्यूस होती है। तो सॉइल में क्रॉप को प्रोड्यूस करने के लिए ह्यूमन बींग्स क्या करते हैं, human being tilled the soil, वो सॉइल की टिलिंग करते हैं। ठीक है, वो क्या करते हैं, सॉइल की टिलिंग करते हैं। टिलिंग का क्या मतलब होता है? टिलिंग का मतलब होता है to prepare the land for agriculture. ठीक है, क्या मतलब होता है? To prepare the land for agriculture.
for agriculture. वो जब सॉइल को टिल करेंगे, ठीक है, सॉइल की टिलिंग करेंगे, तभी तो फिर आगे की फर्दर प्रोसेस के थ्रू क्रॉप को प्रोड्यूस करेंगे। ये होता है एक बेसिक सा इंट्रोडक्शन agriculture का, ठीक है। नेक्स्ट हम देखेंगे, अब आ जाते हैं अपने इंपॉर्टेंट रिवोल्यूशंस पे। देखो, सबसे पहले जानो कि जैसा आप सबको पता है कि आपकी इकोनॉमी जो है उसमें agriculture जो है आपका बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है agriculture. तो यहाँ पे देखो ये क्वेश्चन है कि अभी जो करंट में है वो शेयर क्या है agriculture का, किसमें, जीडीपी में, ठीक है। जीडीपी में क्या शेयर है आपका agriculture का? तो अभी करंट का मैं आपको बताऊं 2020 और 21 का जो शेयर है आपका वो है आपका 19.9%, ठीक है। अप्रॉक्सीमेटली 20% आपका कंट्रीब्यूशन करता है agriculture किसमें, जीडीपी में। और ये जो हिट किया है ना, ये लास्ट 17 इयर्स में सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया है ये 20% ने, ठीक है। अच्छा, एक और चीज़ देखो यहाँ पे, अगर मैं आपसे कहूँ कि ये तो मैंने बता दिया आपको 2020 और 21 का, 1920 का बता दो क्या था कंट्रीब्यूशन agriculture का। तो agriculture का कंट्रीब्यूशन था 1920 में 17.8%, ओके, 17.8% था। ये तो हो गया थोड़ा आपका करंट सेक्शन। नेक्स्ट हम देखेंगे नेम ऑफ रिवोल्यूशन और उस रिवोल्यूशन का नाम क्या है और फिर वो किससे रिलेटेड है, ठीक है, वो देखेंगे हम यहाँ पे। देखो, सबसे पहला है ग्रीन रिवोल्यूशन, बहुत फेमस है ग्रीन रिवोल्यूशन, आई होप सबको ही पता होगा। कब आया था ये ग्रीन रिवोल्यूशन? ये आया था आपका 1966 में आया था। लिख लेना इसको, याद कर लेना, ठीक है। जिनको पता है अच्छी बात है, जिनको नहीं पता है वो लिख लेना। 1966 में तुम्हारा आया था ग्रीन रिवोल्यूशन, ठीक है। किससे रिलेटेड था? ये था तुम्हारा फूड ग्रेन से रिलेटेड, ओके, फूड ग्रेन से रिलेटेड था। अच्छा, अब देखो और इम्पॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे, अगर वो पूछ ले तुमसे, ये ना पूछ के कि भाई ग्रीन रिवोल्यूशन किससे रिलेटेड था, वो ये पूछ ले कि चलो फादर बता दो ग्रीन रिवोल्यूशन के। तो अगर मैं पर्टिकुलर इंडिया की बात करूँ तो इंडिया में इसके फादर है, सबको ही पता होगा, एम एस स्वामीनाथन। ये हो गए आपके father of green revolution in India, ठीक है। और वर्ल्ड की अगर मैं बात करूं तो वर्ल्ड में तुम्हारे फादर हो जाएंगे नॉर्मन और बोरलॉग, ये एक ही नाम है, ठीक है, नॉर्मन बोरलॉग। ये जो है आपके, ये हो जाएंगे वर्ल्ड में किसके, ग्रीन रिवोल्यूशन के फादर। क्वेश्चन जब आए एग्जाम में तो उसको देख लेना एक बार कि उसने इंडियन पूछा है, इंडियन ग्रीन रिवोल्यूशन के फादर, या फिर वर्ल्ड में, ठीक है, तो ये आप मार्क करोगे। अच्छा, इसमें फर्दर आगे और भी चीज़ें हैं, जैसे नॉर्मन बोरलॉग ने क्या किया था, इन्होंने राइस में किया था ये ग्रीन रिवोल्यूशन, ठीक है, इससे प्रोडक्शन इन्होंने हाई किया था राइस का। और इंडियन इंडियन इंडिया में जो एम एस स्वामीनाथन ने किया था ये आपका वीट पे किया था, ये भी चलो लिख लो तुम, ठीक है, वीट पे किया था इन्होंने, ओके। अच्छा, नेक्स्ट हम देखेंगे येलो रिवोल्यूशन, येलो रिवोल्यूशन की अगर मैं बात करूं तुमसे तो येलो रिवोल्यूशन है तुम्हारा ऑयल सीड प्रोडक्शन, ठीक है, और उसमें भी स्पेशली मस्टर्ड है, सनफ्लावर ऑयल है, जैसे कि तुम्हारा सोयाबीन ऑयल है, ये सब ऑयल्स होते हैं ना। तो येलो रिवोल्यूशन किससे रिलेट कर गया तुम्हारा? ऑयल सीड प्रोडक्शन से। और इसके जो फादर थे वो थे आपके सैम पिट्रोडा। ओके, सैम पिट्रोडा थे इनके फादर। नेक्स्ट मूव करेंगे, नेक्स्ट है आपका ब्लू रिवोल्यूशन। अब देखते हैं भाई आपका ब्लू रिवोल्यूशन किससे रिलेटेड है, तो वो है आपका फिश प्रोडक्शन से रिलेटेड। ओके, फिश प्रोडक्शन से रिलेटेड है। और इसके फादर कौन है? इसके फादर हैं doctor Arun Krishnan. Okay, doctor Arun Krishnan. Next है तुम्हारा ब्राउन रिवोल्यूशन, ठीक है, ब्राउन रिवोल्यूशन। ब्राउन रिवोल्यूशन की मैं बात करूं तो ब्राउन रिवोल्यूशन में तुम्हारा आ जाता है लेदर और कोकोआ, ठीक है, लेदर और कोकोआ, इसमें आ जाता है तुम्हारा ब्राउन रिवोल्यूशन। अब देखो जैसे कि नाम से पता चल रहा है लेदर का कलर भी तुम्हारा ब्राउन होता है, ठीक है, और कोकोआ का कलर भी ब्राउन होता है, तो इजी है कोरिलेट करके याद करना कि भाई ब्राउन रिवोल्यूशन है तो वो लेदर और कोकोआ से रिलेटेड है। अब आ जाओ ब्लू रिवोल्यूशन की, देखो वाटर का कलर तो ब्लू होता है ना, है ना, और वाटर में फिशेस रहती हैं, तो इसको ऐसे रिलेट कर लो कि ये तुम्हारा हो जाएगा फिश प्रोडक्शन से रिलेटेड। अच्छा, यहाँ पे जो येलो रिवोल्यूशन है, तुम सबको पता है कि ऑयल का कलर जनरली येलो ही होता है, ठीक है, तो अगर येलो रिवोल्यूशन है तो वो ऑयल सीड प्रोडक्शन। और ग्रीन रिवोल्यूशन से तो याद ही हो रहा है कि भाई प्लांट्स में हो रहा है, राइस और वीट में, तो वो हो जाएगा तुम्हारा ग्रीन रिवोल्यूशन। आई होप यहाँ तक समझ में आया होगा। नेक्स्ट हम देखेंगे गोल्डन रिवोल्यूशन। अब देखो गोल्डन रिवोल्यूशन अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, पहली चीज़ तो ये, ठीक है, अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है तुम्हारा ये गोल्डन रिवोल्यूशन। देखो ये रिलेटेड है तुम्हारा हॉर्टिकल्चर से। हॉर्टिकल्चर सबको पता है कि फ्रूट्स की बात कर रहे हैं हम, है ना, हम फ्रूट्स की बात कर रहे हैं हॉर्टिकल्चर में। तो इसमें क्या होता है, गोल्डन रिवोल्यूशन तुम्हारा हॉर्टिकल्चर से रिलेटेड है, और प्लस आपका यहाँ पे हनी भी ऐड करो। भाई हनी कहाँ से बन रहा है? आपका फ्लावर से ही तो बनता है, है ना, वहीं से तो बनता है आपका प्लांट से हनी। तो यहाँ पे इसमें ऐड कर लो फ्रूट्स प्लस हनी, ठीक है, गोल्डन रिवोल्यूशन। अब देखो हनी का कलर भी तुम्हारा ऑलमोस्ट गोल्डन ही होता है, तो यहाँ से तुम रिलेट कर सकते हो। और नेक्स्ट हम देखेंगे, नेक्स्ट है तुम्हारा पिंक रिवोल्यूशन। पिंक रिवोल्यूशन की मैं बात करूं तो पिंक, पिंक रिवोल्यूशन है तुम्हारा किससे रिलेटेड? अनियन और प्रॉन प्रोडक्शन से, ठीक है, किससे रिलेटेड है तुम्हारा? अनियन और प्रॉन प्रोडक्शन से रिलेटेड है। अनियन का कलर पिंक होता है तो यहाँ से मैं पिंक, और प्रॉन का कलर भी पिंक होता है, तो यहाँ से मैं कोरिलेट कर सकती हूँ कि ये पिंक रिवोल्यूशन है। अच्छा, यहाँ पे मैंने पार्ट वन में सिर्फ इतने ही क्वेश्चंस रखे हैं, ठीक है।
बाकी के अभी और भी रिवोल्यूशंस हैं, हम वहाँ पे फर्दर डिस्कस करेंगे। आई होप यहाँ पे आपको समझ में आया होगा। अगर lecture समझ में आया है, अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और इंस्टा पे जाके हमारे चैनल को फॉलो कर लीजिए। I am a love army और defence plexus से। और इस lecture की पीडीएफ मैं आपको अपने Telegram चैनल पे शेयर कर दूंगी, ठीक है। इस lecture के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में आपको Telegram का लिंक मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।